Elon Musk के अगर बारे में बात की जाए तो Elon Musk का हम सभी को मालूम है कि वो किस टाइप के इंसान है। मतलब अगर Twitter ना होता है या फिर Social media ना होता तो शायद ना मालूम चल पाता हमको भी, लेकिन अब हमको मालूम है क्योंकि Twitter के ऊपर वो हंसी मजाक करते रहते हैं, अपने ऊपर भी जोक ले लेते हैं, दूसरों के साथ में भी जोक करते रहते हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली आपने देखा होगा कि उनको किसी ने मैसेज किया Twitter के ऊपर ही कि भैया आप एलेक्जेंड्रा ओकेसियो कॉर्टेज को कब डेट करने वाले हो। ये एक पॉलिटिशियन है यूएस की, काफ़ी जानी मानी, और उनके साथ में इनकी बहस चल भी चुकी है जब इन्होंने अपने ब्लू वेरिफिकेशन बैज के ऊपर कह दिया था कि भैया पेड करने वाला हूँ मैं इसको, तो इनसे काफ़ी ज़्यादा बहसबाजी हुई थी इनकी। लेकिन फिर भी इन्होंने अभी एक मजाकिया रिप्लाई करते हुए ये कह दिया कि भाई उसको नहीं लगता कि मैं इतना ज़्यादा कूल हूँ तो वो मुझे डेट नहीं करेगी। मतलब इस बंदे की तीन गर्लफ्रेंड रह चुकी हैं और पता नहीं और कितनी रही होगी, क्योंकि बच्चे तो इन तीन से ही हुए हैं और टोटल दस बच्चे हैं इसके, और अभी भी अगर मिल जाए इन्हें कोई और तो ये उसको भी डेट करना शुरू कर देंगे। तो मतलब इनका मिजाज तो ऐसा ही है। लेकिन अब जो इन्होंने कर दिया है ना Twitter के ऊपर, वो थोड़ा सा लिमिट से पार हो गया। दरअसल हुआ क्या है कि Twitter का एक एम्प्लॉय हुआ करता था जिसका नाम है haraldur thorleifsson, जो कि Twitter पे ट्वीट करके Elon Musk को टैग करके कहता है कि भैया मैं अपने कंप्यूटर का एक्सेस नहीं ले पा रहा हूँ, क्या कोई दिक्कत हो गई है, मतलब मुझे निकाल दिया है क्या। तो इसी तरीके के वो कई सारे ट्वीट करता रहता है ये पता लगाने के लिए कि मुझे निकाला गया नहीं निकाला गया। और ये ट्वीट इतने ज़्यादा कर देता है Elon Musk को कि in the end Elon Musk को भी रिप्लाई करना पड़ जाता है। तो Elon Musk फाइनली रिप्लाई करते हैं कि भैया ये जो बंदा है ना, इसकी रियलिटी ये है कि एक तो ऑलरेडी ये अमीर है और कुछ काम करता नहीं है ऑफिस में, अपनी डिसेबिलिटी का ही बहाना दिया जाता है कि भैया मेरे से नहीं हो पा रहा है, टाइप ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है। तो अब देख लो इसकी हरकत है कि अब ट्वीट पे ट्वीट किए जा रहा है कि मुझे क्यों निकाला है, किस लिए निकाला है। वहाँ टाइपिंग करते हुए इसे बड़ी दिक्कत आती थी तो इसीलिए निकाल दिया हमने, इसे काम नहीं करता था। अब इसके बाद में ये बंदा रिप्लाई देता है कि भैया जब मेरी उम्र 25 साल की थी ना तो मेरी लातों ने गिव अप कर दिया था क्योंकि मुझे मस्कुलर डिस्ट्रॉफी हो गया था। अब मैं व्हील चेयर पे आ गया था, तब से लेकर अब तक 20 साल हो गए हैं, मैं चल नहीं पाता हूँ, मैं ऐसे ही चलता हूँ। और डॉक्टर ने ये भी कह दिया था कि धीरे धीरे तुम्हारी और भी बॉडी के पार्ट गिव अप करेंगे, तुम्हारे हाथ भी गिव अप करेंगे। आज मुझे बिस्तर से टॉयलेट तक ले जाने के लिए भी किसी का सहारा लेना पड़ता है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा था कि भाई मेरे हाथ कभी भी गिव अप नहीं करेंगे, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है। लेकिन डॉक्टर की कही गई बात सच होने लगती नज़र आई और मेरे हाथों की भी स्ट्रेंथ अब धीरे धीरे जा रही है। लेकिन ये मुश्किल है एक्सेप्ट करना कि तुम इस सिचुएशन में आ रहे हो धीरे धीरे। लेकिन मैं अभी भी फाइट कर रहा हूँ कि मैं किसी तरीके से जीऊँ अपनी एक अच्छी लाइफ जितनी भी रहती है।
और जिस टाइम पर मैंने Twitter को ज्वाइन किया था उस टाइम पे काफ़ी ग्रो हो रही थी ये कंपनी, बट अब दिक्कतें शुरू हो गई। तुमने Twitter को बाय किया, उसके बाद में आधा स्टाफ Twitter से निकाल दिया। और मुझे तो ये भी सुनने में आता है कि मैं ही नहीं जिसको टॉयलेट तक जाने के लिए सहारा लेना पड़ता है, तुम्हें भी लेना पड़ता है, क्योंकि Elon Musk के दरअसल मैं बता दूं Twitter के अंदर दो बाउंसर रहते हैं, जहाँ भी ये जाते हैं इनके साथ ही जाते हैं, टॉयलेट तक में इनके साथ जाते हैं, क्योंकि भैया इतना ज़्यादा Elon Musk ने कर रखा है तो कुछ नहीं पता किस Twitter के स्टाफ की सटक जाए और वो लड़ाई झगड़ा या मारपीट करने पे आ जाए। तो इस वजह से अमीर लोग हैं, खैर बाउंसर तो रखेंगे, लेकिन फिर भी अपनी सिक्योरिटी के लिए अपने ऑफिस के अंदर भी इनके साथ में बाउंसर घूमते हैं। तो इसी वजह से उन्होंने कहा कि तुम्हें भी ज़रूरत पड़ती है टॉयलेट जाने के लिए लोगों की। अब इतना सुनने के बाद में Elon Musk भी उसको रिप्लाई दे देते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा भद्दा आपको लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पर वो उनकी डिसेबिलिटी का मजाक उड़ा देते हैं अच्छी तरीके से। कहते हैं कि भैया माफ़ करना, तुम्हारी ऐसी हालत है, मैं भी फील करता हूँ, लेकिन ये जो तुमने मुझे बात कही है ना टॉयलेट वाली कि मुझे भी टॉयलेट के लिए लोग चाहिए होते हैं ले जाने के लिए, तो यहाँ पर डिफरेंस यही है कि मैं उनके बिना भी जा सकता हूँ, लेकिन तुमको ज़रूरत पड़ेगी हमेशा ही जाने के लिए, और ऊपर से तुम्हें ये भी डर रहेगा कि मैं कहीं इनको हर्ट ना कर दूँ, क्योंकि अगली बारी एक तो मुझे लेके नहीं जाएंगे और दूसरी बात ये कहीं मुझे पीटने ना लग जाए जब मैं बैठा हुआ हूँ टॉयलेट सीट के ऊपर और कर रहा हूँ। खैर इसके बाद में बवाल तो हो ही गया था, लोगों ने भी Elon Musk को बोलना शुरू कर दिया था और ये बात मतलब मीडिया तक फैल गई थी कि भैया एक डिसेबल पर्सन का मजाक उड़ाया Elon Musk ने, जिसके बाद में Elon Musk फटाफट उस ट्वीट को तो डिलीट करते ही हैं और इसी के साथ साथ एक और माफ़ीनामा करते हैं Twitter के ऊपर ही ट्वीट करके कि भैया मैं गलत समझ बैठा था, मुझे गलत मत समझना, मतलब मैं उनकी सिचुएशन को ढंग से समझ नहीं पाया, तो मैं इसके लिए माफ़ी मांगता हूँ, और अगर वो Twitter पे रहना चाहें तो भैया रह सकते हैं। तो यहाँ पर in the end Elon Musk ने माफ़ी तो मांगी, लेकिन उससे पहले वाली बात जो कही थी वो कुछ ज़्यादा ही कह दी थी।